हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ मखाने से काजू कतली की रेसिपी। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया काजू कतली बनी है, बहुत ही सॉफ्ट बनी है, एकदम मार्केट जैसी। आज हम काजू कतली बना करके तैयार करेंगे, वो भी मखाने से। इसके लिए गैस पर मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें हम ऐड करेंगे घी। दो से तीन चम्मच हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे और इस घी को हम हल्का सा गर्म होने देंगे। गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मखाने। मैंने यहाँ पर सौ ग्राम मखाने लिए हैं और इन मखानों को हम इस घी में रोस्ट कर लेंगे, जिससे एकदम कुरकुरे हो जाएं। दोस्तों, ये मखाने हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। इसमें काफ़ी गुण होते हैं। जैसे अगर आपको हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारी है तो भी आप इन मखानों का सेवन करके इस बीमारी को दूर कर सकते हैं। अगर आपको शुगर है तो भी आप इन मखानों का सेवन कर सकते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। अगर आपको जोड़ों का दर्द है तो भी आप इनका सेवन कर सकते हैं। तनाव को दूर करता है ये मखाने, हड्डियों को मजबूत रखता है और साथ ही आपके पाचन तंत्र को भी सही रखता है। तो इस तरह से ऑल ओवर ये आपके शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपको इसे अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। लो मीडियम फ्लेम पर हमने इसे लगभग एक से दो मिनट तक इस तरह से चलाते हुए रोस्ट कर लिया है और जो ये मखाने हैं वो एकदम अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, एकदम कुरकुरे हो गए हैं। मैं आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से ये टूट रहे हैं और एकदम कुरकुरे हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इन मखानों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। मखानों को प्लेट में निकाल लेने के बाद इन्हें हमें ठंडा होने देना है और बाद में हम इन मखानों को मिक्सर में एकदम अच्छे से बारीक पीस लेंगे। अब हम चाशनी बना करके तैयार करेंगे। इसके लिए उसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे एक कप चीनी, ग्राम में है लगभग डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम। और इस चीनी के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे पानी। जितनी आप चीनी लें उसका आधा आपको पानी लेना है। मैं इसमें हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ और इसे हम मेल्ट होने देंगे। चीनी के मेल्ट हो जाने तक हम इसे पका लेंगे। यहाँ मैंने एक मिक्सर जार लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे हमारे रोस्ट किए हुए मखाने। एक बार में हम आधे मखाने हम इसमें ऐड करेंगे और इसे एकदम अच्छे से पीस लेंगे, एकदम पाउडर बना लेंगे इनका। आधे मखाने को हम बाद में पीसेंगे। अगर आपका बड़ा मिक्सर जार है तो आप एक साथ भी इन मखानों को डाल सकते हैं और एकदम बारीक पीस करके तैयार कर सकते हैं। बीच बीच में रोक कर चलाते हुए इसे हमने एकदम अच्छे से बारीक पीस लिया है। आप देख सकते हैं इस तरह का हमें पीस करके तैयार कर लेना है। और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे।
बाकी के बचे हुए मखाने भी हम इसी तरह से पीस करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे भी एकदम अच्छे से बारीक पीस लिया है और इसे भी हम उसी बाउल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसे हमने एकदम बारीक पाउडर की तरह पीस करके तैयार कर लिया है। और अब हम इसी ग्राइंडर में ऐड करेंगे हाफ कप काजू। मैं यहाँ पर काजू भी डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसकी जगह नारियल भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। और ये देखिए, हमने इसे भी पीस करके तैयार कर लिया है और इसे भी हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। काजू डालने से इस कतली में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, एकदम काजू कतली जैसी ये कतली लगेगी, बहुत ही बढ़िया बनेगी। इस तरह से बनाई गई ये कतली आपके हेल्थ के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी। आप देख सकते हैं हमने इसे एकदम बारीक पीस करके तैयार किया है। अगर आपके फिर भी कोई मोटे दाने रह जाते हैं तो आप इसे क्या कर सकते हैं, छलनी की सहायता से छान सकते हैं, जिससे मोटे दाने अलग रह जाएंगे। ये देखिए, इधर हमारी चीनी भी एकदम अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इसे हम लगभग पाँच मिनट तक पका लेंगे। चीनी के मेल्ट हो जाने के बाद इसे हमें लगभग पाँच मिनट तक पका लेना है। चीनी के मेल्ट हो जाने के बाद इसे हमने लगभग पाँच मिनट तक पका लिया है और अब हम इस चाशनी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से थोड़ी सी चाशनी हमें हाथों में लेनी है, उंगलियों में, और इस तरह से करके देखना है। आप देख सकते हैं इसमें एक तार बन रहा है, यानी कि जो हमारी ये चाशनी है वो बन करके तैयार हो गई है। इस तरह का एक तार ज़रूर बनना चाहिए, तभी आपकी चाशनी एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगी। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ये चाशनी हमारी बन करके तैयार हो गई है। चाशनी को हमने गैस से नीचे उतार लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे पीसे हुए काजू। काजू का पाउडर जो हमने पीस करके तैयार किया था वो हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे मखाने का पाउडर। दोस्तों, ये बर्फ़ी आप ज़रूर बना करके खाइएगा। ये टेस्ट में तो टेस्टी होती ही है, साथ ही आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसमें काफ़ी फ़ायदे हैं जो आपकी हेल्थ को बढ़ाएंगे और आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाएंगे। तो आप सभी इसका ज़रूर सेवन करिए। आप चाहें तो इसे डेली बेसिस पे भी ले सकते हैं। ये आपके टेस्ट को भी बनाए रखेगी और आपकी हेल्थ को भी बनाए रखेगी। ये देखिए, हम इसमें बाकी का मखाने का पाउडर भी ऐड कर लेंगे और इसे भी हम इस मिक्सचर में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों, इस तरह से ये मखाने की काजू कतली बनाना बहुत ही आसान है। आप सभी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा, यकीन मानिए आप सभी को ये ज़रूर पसंद आएगी। इन सभी चीज़ों को हम आपस में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को हमने आपस में एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं इस तरह का एकदम टाइट डो हमने बना करके तैयार कर लिया है इसका। इस मिक्सचर को हमने एकदम अच्छे से ठंडा कर लिया है। स्पैचुला की मदद से आप देख सकते हैं इसे हाथों से भी हम आसानी से छू पा रहे हैं, यानी कि एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है।
यहाँ मैंने एक चकला लिया है जिसके ऊपर हम रोटी बनाते हैं। उसके ऊपर हम थोड़ा सा घी से इसे ग्रीस कर लेंगे और इसके ऊपर हम ये काजू और मखाने का डो ले लेंगे और इसे इस तरह से बेलन की मदद से बेल लेंगे, जिससे हम इसकी आसानी से बर्फ़ी कट कर सकें, कतली कट कर सकें। आप चाहें तो इसे सेट करके भी इसकी बर्फ़ी कट कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से चकले पर मैंने इस पेस्ट को एकदम अच्छे से बेल लिया है इसे, और आप देख सकते हैं मैंने इसकी थिकनेस को लगभग एक इंच के करीब रखा है। आप चाहें तो इसे मोटा या फिर पतला भी कर सकते हैं, जैसा भी आप चाहें। इस काजू मखाने के डो को हमने इस चकले पर एकदम अच्छे से बेल लिया है। अब हम इसके साइड्स के कॉर्नर को हटा देंगे, इस तरह से कट कर लेंगे, जिससे हमारी जो बर्फ़ी बने वो एकदम परफेक्ट बने और एकदम शेप अच्छी आए उस बर्फ़ी की, इसलिए हम इसके साइड्स के कॉर्नर्स को हटा लेंगे इस तरह से। अब हम इसे दो दो इंच का गैप लेते हुए कट कर लेंगे। मैं यहाँ पर इसे Kaju katli शेप में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो किसी और शेप में भी इसे कट कर सकते हैं, जैसे भी आप चाहें। इस तरह से कट कर लेने के बाद इसके ऊपर हम सिल्वर वर्क लगा देंगे, जिससे एकदम Kaju katli जैसी लगेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने Kaju katli बना करके तैयार कर ली है, वो भी बहुत कम काजू के साथ, और टेस्ट के साथ साथ ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि हमने इसे मखाने से बना करके तैयार किया है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी ये बहुत ही टेस्टी Kaju katli बन करके तैयार हो गई है। आप इसका टेक्सचर देखिएगा कितनी सॉफ्ट बनी है, मुंह में लेते ही घुल जाने वाली ये बर्फ़ी बनी है। मज़ा ही आ जाएगा, एक बार आप इसे चख लेंगे ना तो इसका स्वाद कभी नहीं भूल पाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको हमारी ये मखाने और काजू की Kaju katli recipe? Recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और इसके साथ ही आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप सभी के प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके हर डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। और इसके साथ ही आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं, उनके लिंक आपको मेरे अबाउट सेक्शन में मिल जाएंगे, एक बार आप सभी ज़रूर चेकआउट करिएगा। और इसी तरह की और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखते रहने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। फ्रेंड्स, एक बार आप सभी मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट करिएगा, आपको कई तरह की नई नई रेसिपीज़ देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, आप इस सुपर टेस्टी, डिलीशियस और सेहत से भरपूर Kaju katli का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।